हलो फ्रेंज स्वागत है सबका मेरे टूप चैनल रूपर म्यूटी पार्लर में तो चलिए आज हम आप लोग को बताने हाले हैं अप लोग के साथ सेयर करने वाले हैं रोलर वैक्स हीटर तो जैसे कि यह है देखिए रोलर वैक्स हीटर है और इसके साथ में रिफिल भी दिया यह वैक्स है रिफिल और यह जो है वैक्स हीटर है तो चलिए इसको ओपेन करते हैं देखते हैं कि जो इसमें क्या-क्या समान आया है अभी पहली बारी इसको आलाइन मंगाये हैं अगर आप लोग को अगर मंगाना चाहें तो इसका हम लिंक का आप लोग को डिस्कॉप्शन में दे देंगे आप लोग वहां से जो है इसे पर्चेस कर सकते हैं तो चलिए इसको मुपन करते हैं देखिए इसमें क्या क्या दिया हुआ है इस साथ में भी आता है इसका रिफिल और ये हीटर साथ में भी आता है और अलग-अलग भी आता है तो हम जब इससे खरीदे हैं त तो हमें अलग से लेने की जरूरत नहीं है, अगर आप लोग एक साथ लेना चाहते हैं, तो इस तरीके से लीजिएगा, अगर अलग अलग लेना चाहते हैं, तो अलग से भी मिल जाएगा, तो इसको मूपेंड कर रहे हैं, सबसे पहले रिफिल को हटा देते हैं, रिफिल को निकाल दिया, इस तरीके से ने देखियो वैक्स भारा हुआ है, इस्टाबरी फिलेवर का है ये, इस्टाबरी, और इसके साथ में ये हीटर दिया हुआ है, ये इसका हीटर है, कुछ इस तरीके से देखिये, इसका कैप है, ये इसका तार दिया हुआ है, वायर है, और देखिये, इसके साथ में क्या, इसके साथ में पट्टी भी दी हुई है, इसके साथ में ये वैक्स स्ट्रिप भी है, इतना सा, तो अचलिया है, इसके साथ में अन्दर ये खाली है, तो इस रिफिल को इसमें हम डाल देंगे, एक कैप हमने अटा दिया, इस रिफिल को इसमें हम डाल देंगे, और इसका वायर लगा देंगे, तो चली देखते हैं कि कितने टाइम लेता है, कितने टाइम में गरम होता है, यहां से हमने वायर को लगा दिया, और इसे हम इस तरीके से देखें, इसमें लाइट अन हो गई है, इस तरीके से देखें, इसमें, ब्लू कलर की लाइट अन हो चुकी है, ऐसे आपको दिखेंगा, साइट से, दोनों साइड है, इधर भी है, इधर भी है, तो लाइट आपको एक ही साइड देखेंगी, और यहां से यह वायर लग गया, और अब इसे हम लगा के छोड़ देते हैं, देखेंगे कितना टाइम में जो है गरम होता है, फिर आप लोग को बताते हैं कि कितना टाइम में लिया, 4 मिनिट हो चुका है है तो चले देखते हैं गरम हुआ है कि नहीं तो इसे टच कर रहे हैं तो यह घर & आजब ही लग तो चले भी से घरn करते हैं कि इस लहकर को हुटाएंगे गीर इसमें एक इस तरीके से देखिए शील बंद है इसको हुटाएंगे तो इस तरीके से देखिए इस धक्कन को आपने अटा दिया है इसे ओपन कर दिया है पांच मिनट में ये हीटर गरम हो चुका है वैक्स को आप छूके देखेंगे वैक्स अभी बिल्कुल ठंडा है वैक्स अभी नई गरम हुआ है पांच मिनट में आपका हीटर जो है गरम हो जाएगा अभी वैक्स नहीं गरम हुआ है अभी इसे हम और दस मिनट जो है छोड़ेंगे तो दस मिनट के बाद फिर हम इसे इस्तिमाल करेंगे फिर आप लोग को भी दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरीके से काम कर रहा है अच्छा है लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए तो अभी आप लोग के साथ हम सेर करेंगे तो चलिए वैक्स लगा के देखते हैं कि कितना गरम हुआ है तो सबसे पहले देखिए जो है पौडर को लगाएंगे अब देखिए वैक्स करने से पहले जो है डारेक्शन को देखना पड़ता है डेकिए अब किसी का डारेक्शन नीचे सीधे होता है अब अब देखिए मेरा जो डारेक्शन है उस तरीके से ज्सक्राइब लिए फिरकर गूमें और वेखस गूम हुआ है, इस डारेक्शन प। बतंक जब दारेक्शन जर्ण से तो है में बाल अच्छे से नहीं निकलेंगे, तो देख Ihzen सायट से है, इसी तनी साइड सायस। कर रहे हैं तो इस तरीके से देखिए हमें जो हैं बहुत खीच के लगाना पड़ रहा है जब कि से हम 20 मिनड तक अपने जिसे हम पोड़ में रहा हैं बीस मिनट तक चार्ज में लगाए थे वैक्स को लगा दिया है अब देखते हैं कि काम कितना अच्छा करता है यह अब हमारे पास जब कस्टमर आती है तो उनके पास इतना डाइम नहीं होता है इतना जो है वेट करें आओ क्योंकि जो है भाई कस्टमर है तो उन्हें बहुत जल्दी काम चाहिए होता है तो तब के लिए ये पार्लर में इस्तमाल करने के लिए तब के लिए नहीं सही है अगर कस्टमर के पास टाइम है तब तो ठीक है अगर उनको बहुत जल्दी काम चा इसका जो काम है वो अच्छा है और वेक्स ज्यादा गरम नहीं है इसलिए इसे जो हम लगा रहे हैं अपने हाथ पे तो हमें बहुत खीच के लगाना पड़ रहा है जिससे की हमारे जो बाल है वो खीच रहे हैं तो इस चीज का में ध्यान देना है कि इसे 20 मिनिट में अगर क् है कि अच्छा गरम हुआ तो कम से कम झाली से 30 मिनिट तक रहना पड़ेगा जहांता क्मेरा अंधाजा है 30 मिनिट तक जो हम इसे रख देगे तब इसे तब इसे हम अच्छे से इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन 20 मिनिट में अच्छे से इस्तिमाल नहीं हुआ है लेकिन काम इसका अच्छा है अब भर जी आपको लेना है या नहीं लेना है